हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त रोसन आप सभी का स्वागात है हमारे यूट्यूब चैनल मायनिक लासेस पर आज का हमारा टॉपिक है मैच फेक्टर इन सवेल डंपर कॉंबिनेशन इन ऊपन काश्ट माइस दोस्तों यह बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है अल्मुस्ट एवरे एक्जाम इससे एक नुमेरिकल आता ही है तो हम इसे बनाने के कोशिस करेंगे चलिए शुरू करते हैं आउटकम अप दिस लेक्शर विल बी इन सवेल डंपर कॉंबिनेशन और नुमेरिकल बेस्ट उन मैच फेक्टर इन सवेल टंपर कॉंबिनेशन दोस्तों यह बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है हमेशा इससे एक नुमेरिकल आपके हर एक्जाम पर आता ही है तो हम लोग इसको समझने की कोशिस करेंगे कि मैच फेक्टर सवेल टंपर कॉंबिनेशन में होता क्या है और साथ सी साथ पर इस पर हम लोग नुमेरिकल बारेंगे चलिए सुरू करते हैं अलॉटमेंट आप डंपर तो सवेल सो डेट नेधर सवेल नौर डंपर सुट रिमें आइडल एट एनिटाइम वाइल वर्किंग आप यह समझे कि हम लोग सवेल डंपर कॉंबिनेशन पर काम कर रहे हैं सवेल एक लोडिंग मसीन है मसीनरी है और डं करना है या क्रसर प्लांट या जो भी है इसके लिए तो इस पे आपको क्या करना है आपको सौवेल को इतने डंपर अलॉट करना है कि एट टाइम उस सिस्टम पे सौवेल खाली ना रहे और डंपर भी खाली खड़ा ना हूँ आइडल ना हूँ अब यह कैसे होगा मान डंपर को लोट कर चुका होगा तो दूसरा डंपर उसके पास हमेशा मौजूद हो लोट करने के लिए और जब दूसरे डंपर को सौवेल ने लोट कर दिया उसके बाद जो पहला डंपर उसने भरा था वह वापस उसके पास अवेलबल हो फार लोडिंग तो इसे क्यू पर क्लिए क्या होगा इस सिस्टम पर क्या होगा कि ना तो आपके क्यू पे कतार पे पंक्ति पे अपका अपका सावं कले डльाप लगा ओण यह आपका सावं कल र रूक रहा है एक आपको मैं जनले आपको खड़ा है तो क्या होगा आपका इतना नुकसान होगा दस हजार रुपए प्रतिक घंटे यह रफली एक फिगर है आप यह मानिए तो आपको प्रोडक्शन भी कम हुआ आपने अच्चियू भी कम किया तो on the basis of that on the basis of that आपको 10,000 रुपए का नुकसान होगा अब देखिए मैच फेक्टर हमारे लिए क्या होना चाहिए मैच फेक्टर होना चाहिए वन जब मैच फेक्टर वन कब होगा जब ना तो सौविल लोड डंपर के लिए आइडल बैठा हुआ है या क्यू पे लाइन पे आपके डंपर आइडल है कि सौविल से लोड लेने के लिए तो तब होता है आपका मैच फेक्टर वन एक्जाम्पल समझने से पहले या निमेरिकल सम बनाने से पहले बिफूर गेटिंग स्टर्ट लेट्स अंडर्स्टेंड दर्ट टर्मलोजी अफ साविल के द्वारा कितना कि वह एक पूरिट कंप्लेटली वह भर सके तो देट इस लोडिंग टैम एंड साइकल टैम आप डंपर पे सौविल लोड कर रहा है आपका माटेरियल वह टाइम रहेगा प्लस हॉलिंग टाइम अप्टू डंपिंग पॉइंट वह एक किसी खास दूरी पर लेके जाके डं होगा और उसके बाद वापस एक जिस दूरी पर बार का प्लस अन्लोडिंग टाइम यह आपका साइकल टाइम होता है यह लोडिंग टाइम होता है यह टौपिक समझना जरूरी है ताकि हम लोग अपने एक्जामपल समझ सकें और नुमेरीकल बना सकें चलिए इक्जांपल पर चलते हैं, यहां पर आप example से देखिए, आपका saw wheel का loading time है, आपका दिया हुआ है 4 minute, और dumper का cycle time दिया हुआ है आपका 12 minute, एक saw wheel पे आपको 3 dumper allot हुआ है, तो अब कैसे इसका match factor 1 होगा, आप यह समझे, यह आपका 1 saw wheel है, यह आपके 3 dumper आपके सामने मौजूद है, जब saw wheel इसको fill करता है, starting in the shift, जब यह saw wheel ने इसे fill किया 4 minute के लिए, इसके बाद यह load लेके चला गया, 4 minute हो गया, फिर इसके बाद next 4 minute पे saw wheel ने इसे complete fill किया, यह load लेके चला गया, फिर next 4 minute में saw wheel इसे load करेगा, यह आपका dumping के लिए चला गया, अब क्या होगा, 4 plus 4 plus 4, 12 minutes होए, तो जो पहला हमने fill किया था, इस पे 4 minute लगा, और इसका cycle time दिया होगा, आपका 12 minutes, तो इस यह 8 minute पे, within 8 minutes, यह hauling भी करेगा, unload करेगा, यह वापस आ जाएगा, तो आप देखिए, after 12 minutes, यह again आपको load लेने के लिए तैयार हो गया, जैसे इसे load देगा, आपका यह 4, यह plus 8, आपका यह दूसरा dumper ready रहेगा, इसे fill करने के बाद, तीसरा, जब इसे fill हो जाएगा, second number का dumper fill हो जाएगा, तो आपके पास, third number का dumper allotment के लिए ready रहेगा, तो इससे क्या होगा, लगातर हमेशा, every time, there will be, sawwell will be present there for loading, and dumper will be present to sawwell, so, the whole system will work continuously smoothly, there is no lagging between sawwell and dumper, no system, in this system, no dumper should be in the queue, nor sawwell will remain idle, so, this will be called match factor 1, एक open cast mines है, sawwell dumper combination जहाँ पर चल रहा है, वहाँ पर sawwell का loading time, क्या दिया हो है, 5 minutes, और cycle time for dumper is 20 minutes, अगर एक sawwell पर six dumper और allotted for one sawwell, so, हमें calculate करना, what is match factor, हमें match factor calculate करना है, तो, आपको सबसे पहले इस जब numerical को बनाएंगे, तो आपको बस यही ध्यान देना है, loading time क्या है, cycle time आपको क्या दिया हुआ है, और कितने dumper उस sawwell को allotted है, चलिए इसे, हम दो तरीके से बनाएंगे, पहले without formula, and with second वाला आपका after formula, so, चलिए इसे बनाते हैं, चलिए हम इस numerical को without formula solve करने की कोसिस करते हैं, देखिए आपको क्या दिया हुआ है, loading time आपका दिया हुआ है, sawwell का 5 minutes, और cycle time आपको dumper का दिया हुआ है 20 minutes, तो हमको सबसे पहले इसमें determine करना है, कि जो sawwell दिया हुआ, एक sawwell दिया हुआ, कितने dumper को load कर सकता है, given in loading time और cycle time आपके dumper पे, तो क्या हो जाएगा, 20 divided by 5, यह आगया आपका 4, इसका मतलब यह हुआ, कि दिये हुए loading time पे, लगातार जब वो sawwell load करता रहेगा, तो 20 minutes load करेगा, 20 minutes के बाद क्या होगा, देखिए, आपको पहला वाला dumper दुबारा को आ गया, available हो जाएगा load करने के लिए, so 20 minutes के अंदर वो कितने load कर पाएगा, 4, so अगर पहला वाला आपका load होने के बाद, वापा 20 minutes के बाद आ गया, तो आपको Q पे हो जाएगा वो, इसलिए आपको 4 से ज़्यादा नहीं चाहिए, अगर 4 से ज़्यादा हो गया, तो Q पे हो गया, so इससे हम लोग क्या interpret कर सकते हैं, कि उसे सिर्फ sawwell को load करने के लिए सिर्फ 4 ही dumper चाहिए, क्योंकि after 4, 4 dumper load करने बाद, 5 वाद दंपर के जब chance आएगा, so आपका first dumper will be available for loading, so आप यह कह सकते हैं, match factor इसका हो जाएगा 1, देखे, एक sawwell पर 4 dumper allotment होने पर हमको पता चल गया, कि match factor 1 होगा, ठीक है, तो हमारे पास कितना allotment है, 6 dumper allotted है, for 1 sawwell, तो हम लोग minus कर देंगे, 6 minus 4 हो जाएगा 2, 2 dumper's are extra, आप assume करिए, for 4, match factor is 1, तो for 2 क्या होगा, 4 के लिए 1 है, तो 2 के लिए क्या हो जाएगा, 0.5, एक के लिए क्या होगा, 0.25, आप यह percentage पे देखिए, 4 मतला 100%, तो 2 मतला 50%, 50% को आपके लिख सकते हैं, 0.5 लिख सकते हैं, तो आपको for 6 match factor क्या हो जाएगा, 4 plus 2, यह आपका dumper है, तो dumper आपके पास 4 dumper होने पे match factor हो रहा, 1, 2 dumper पे होगा 0.5, so for 4, 1, for 2, 0.5, so match factor will be 1.5, आप यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे यह 7 होता, तो 7 के लिए आपके लिखते हैं, 4 plus 3, आपका 4 क्या है, 1 है, 3 का क्या हो जाएगा आपका, 4 का, 4 is 100%, then 3 will be 75%, 75% को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 0.75, so match factor क्या हो जाएगा, 1.75, इस तरह से हम लोग इसे बना सकते हैं, ठीक है, चलिए अब हम formula के साम देखते हैं, हम लोग अब with formula इसे solve करने की कोशिस करेंगे, formula पे हमें आपको कोशिस करूँगा कि आपको formula याद हो जाए, तो formula में क्या होगा, time taken to load all the dumpers, इसका मतलब यह है कि जितने भी dumper आपको solve को allot हुए हैं, उसको load करने में, solve की द्वारा load करने में कितना time लगेगा, so यह divided by cycle time of dumper, so आप कैसे determine करेंगे कि how much time will solve take to load all the dumpers which is allotted to solve, so यह हो जाएगा number of dumper into loading time of solve and divide by cycle time of dumper, so देखिए हमारे numerical पर क्या दिया हुआ, number of dumper कितना allotted है solve को, 6 and loading time of solve आपको क्या दिया हुआ, 5 minute, so 6 into आपको हो जाएगा, 5 divided by dumper cycle time is 20, so आपका answer आजाएगा 1.5, so इसी तरह से आपको निकालना है, हम लोगों ने without formula बताया और साथ में with formula, आसा करता हूँ आपको यह numerical समझ में आया होगा, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe mining classes for further more update, thank you.